हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, फर्स्ट टाइम विजिट के इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। अगर आप चाहो तो FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं IRCTC के बारे में। यस, IRCTC के बारे में अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो ऑब्वियसली यहाँ पे IRCTC जो चेयरमैन है उनके साथ यहाँ पे दोस्तों इंटरव्यू हम लोग को देखने को मिला। ऑब्वियसली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ज़रूर आप लोगों ने इनको बहुत सारे इंटरव्यूज़ में देखा होगा, टीवी के ऊपर, न्यूज़ चैनल के ऊपर, बिजनेस चैनल के ऊपर देखा होगा। सो ज़रूर कमेंट सेक्शन में नाम आप लोग यहाँ पे मुझे बता देना कि IRCTC की चेयरमैन है उनका नाम यहाँ पे क्या है, ठीक है। सो इनको यहाँ पे कुछ सवाल जवाब के बीसी खेला गया है, कौन बनेगा करोड़पति हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं, मतलब इंटरव्यू था, क्वेश्चन एंड आंसर। सो देख लेते हैं, यहाँ पे आप लोगों को एक अंदाज़ा आ जाएगा। अगर आपके पास ये शेयर है तो ऑब्वियसली ये इंटरव्यू हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इवन दो नहीं भी है फिर भी आप लोगों के लिए एक अंदाज़ा आ सकता है कि आगे कंपनी में क्या हो सकता है, क्या प्लानिंग है, pre Covid level, convenience fee से रिलेटेड जो इशू हुआ था, ऐसे बहुत सारे कुछ सवाल जवाब यहाँ पे पूछे जा चुके हैं। सो देख लेते हैं क्या-क्या जवाब इन्होंने यहाँ पे दिए हैं। सो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले शुरुआत तो हम लोग कह सकते हैं क्वेश्चन यही था। ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा लोग यहाँ पे CONVENIENCE FEES से रिलेटेड, राइट, वो जो कंफ्यूजन हम लोग को देखने को मिला था उसके ऊपर वो बाद में आएंगे। उन्होंने कहा कि बाद में हम लोग इसके ऊपर फोकस करेंगे, पहले हम लोगों को क्वार्टरली रिजल्ट जो देखने को मिले हैं उसी के साथ साथ क्या वो मानते हैं IRCTC का बिजनेस नॉर्मलाइज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, उसी के साथ साथ बुकिंग से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो क्या वो प्री कोविड लेवल तक स्तर पहुंचा है या नहीं, ऐसे कुछ सवाल उनको यहाँ पे किए गए। तो उनका जवाब आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि वैक्सीनेशन का रोल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। फिलहाल जो एनवायरनमेंट यहाँ पे चल रहा है, अगर हम लोग बात करें, पहले आप लोगों ने देखा था कोविड के चलते एक डर का माहौल था, अभी की बात करें वो डर थोड़ा सा कम हो रहा है एंड एक पॉजिटिविटी फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। हर एक सेगमेंट में आप सब लोग पता है अलग अलग सेगमेंट में कैटरिंग का बिजनेस है इनका, राइट, रेल नीर का बिजनेस है इनका, टूरिज्म का बिजनेस है, टिकट बुकिंग का तो ऑनलाइन इनका तो ज़बरदस्त बिजनेस है ही। सो हर जगह पे फिलहाल पॉजिटिविटी देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड प्लस अगर देखा गया तो फिलहाल जो चीज़ें देखने को मिल रही है, एक बहुत ही ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज देखने को मिल रहा है ट्रैवल पैटर्न में। अर्लियर अगर हम लोग बात करें, इसके पहले नीड बेस्ड ट्रैवल यहाँ पे ज़्यादा हुआ करती थी, जितना ज़रूरत है उसी के हिसाब से चीज़ें चलती थी, बट अभी जाके थीम बेस्ड ट्रैवल भी हम लोग को देखने को मिल रहा है। अगर आप देखोगे तो टूरिज्म में भी IRCTC के थ्रू यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हम लोग को आगे बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। तो बिजनेस बहुत ही हद तक हम लोग को यहाँ पे रिज्यूम होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर देखा गया तो यहाँ पे टिकटिंग का बिजनेस अगर हम लोग खास करके बात करें, इंटर, इंटरनेट की अगर हम लोग टिकटिंग की बात करें तो वो प्री कोविड लेवल तक हम लोग को बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इसके पीछे का रीज़न भी है कोविड। आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि कोविड के वजह से आप लोगों को अगर रेलवे से जाना था तो ऑफलाइन टिकटिंग तो बहुत ही ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड थी या फिर ना के बराबर थी, तो किसी को भी अगर कोई ट्रांजैक्शन करना था तो ऑटोमेटिकली वो ऑफलाइन ट्रांजैक्शन ना करते हुए उनको कन्वर्ट होना पड़ता था कहाँ पे, ऑनलाइन पे। एंड इसके चलते अभी लोगों को पता भी चला कि ऑनलाइन टिकट बुकिंग करना कितना आसान हो गया है। एंड इसीलिए हम लोग देख सकते हैं कि ऑनलाइन टिकट बुकिंग एक बहुत ही ज़बरदस्त लेवल पे देखने को मिल रही है एंड वो बिल्कुल प्री कोविड लेवल तक पहुँच चुकी है। हालांकि उन्होंने ये भी मेंशन किया उनका बाकी का बिजनेस टूरिज्म का, देन कैटरिंग का बिजनेस की बात करें, रेल नीर की बात करें, जो पानी का बिजनेस हम लोग अगर वाटर बॉटल की बात करें, वो अभी तक प्री कोविड लेवल तक नहीं पहुंचे हैं। इंप्रूवमेंट ज़रूर देखने को मिल रहे हैं, बट इंटरनेट टिकट बुकिंग की अगर हम लोग बात करें, जो रेलवे का टिकट बुकिंग की अगर हम लोग बात करें, वो प्री कोविड लेवल तक आराम से यहाँ पे पहुँचते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। प्लस और भी कुछ सुविधाएं उन्होंने स्टार्ट की थी, जैसे कि टूरिज्म की अगर हम लोग बात करें, क्रूज़ के साथ पार्टनरशिप हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली थी। तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग प्रोडक्ट्स यहाँ पे IRCTC ने बाजार में यहाँ पे उतारे हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो आप सब लोगों को पता है अलग-अलग एक्सप्रेसेस भी हम लोग को देखने को मिल रहा है। टूरिज्म में ही ये सारी चीज़ें आती हुई देखने को मिली। सो ओवरऑल अभी का जो एनवायरनमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। पहले जो का जो था ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट फिलहाल तो नहीं कर रहे थे। सो उन्होंने सबसे पहले ही जो मैंने आप लोगों को बताया था वही आखिर में बोला कि वैक्सीनेशन की वजह से ये सारी चीज़ें हम लोग को, हम कह सकते हैं अभी फिलहाल कंट्रोल होते हुए देखने को मिल रही हैं। देन दोस्तों सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल, एंड वो कौन सा था? ऑब्वियसली टिकट बुकिंग तो उनका है ही अच्छा इनकम, बट आप सभी लोगों को पता है IRCTC का एक और एक किंग बिजनेस है एंड वो है कैटरिंग बिजनेस। मैंने आप लोगों को बताया भी है टिकट से ज़्यादा IRCTC कैटरिंग बिजनेस से कमाती है। अगर आप लोग चाहो तो प्री कोविड लेवल के रिजल्ट उठा के देख लेना, राइट। बहुत ही अच्छा खासा बिजनेस वो यहाँ पे करते थे। तो आगे का रणनीति क्या है अगर हम लोग कैटरिंग बिजनेस की बात करें तो कब वो वापस रिज्यूम होने वाला है, एंड जो फिलहाल इन्फ्लेशन की जो साइकिल देखने को मिल रही है उसके साथ कैसे मतलब IRCTC डील करेगी, ये एक सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल यहाँ पे पूछा गया है। सो, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि उन्होंने शुरुआत में ही बता दिया कि बहुत ही सही सवाल है, बट फिलहाल की जो कंडीशन है उसके हिसाब से जो कोविड की गाइडलाइंस है उसके तहत IRCTC को सिर्फ यही ऑर्डर है कि वो रेडी टू ईट फूड ही ट्रेन्स में प्रोवाइड करे। कुक फूड की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है जो लंबी अवधि की गाड़ियाँ रहती है वहाँ पे कुक फूड रहता है, एक अलग सी बोगी मतलब एक डिपार्टमेंट भी रहता है, ट्रेन का डिब्बा रहता है, आखिरी वाला डिब्बा। सो वो फिलहाल तक अभी तक हम लोग को उस लेवल तक स्टार्ट होते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। सो ऑब्वियसली वो यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि इसको वापस रिज्यूम किया जाए। एंड आप सभी लोगों को पता है फिलहाल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इसके लिए और भी थोड़ा बहुत टाइम यहाँ पे लग भी सकता है। उन्होंने यहाँ पे बताया, आप देख सकते हो कि ये जो डिसीजन यहाँ पे लेने के लिए बातचीत तो यहाँ पे चल रही है, बट ऑब्वियसली कुछ यहाँ पे मतलब पॉलिसी लेवल पे मतलब डिसीजन ये आना यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं थोड़ा बहुत टाइम यहाँ पे लग सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि कुक फूड की जो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें थोड़ा सा मतलब रिस्की पैटर्न हो सकता है। जो पैक फूड रहते हैं उसमें उतना रिस्क यहाँ पे नहीं रहता है। तो इससे रिलेटेड तो फिलहाल मतलब बातचीत तो यहाँ पे चल रही है, नो डाउट कैटरिंग इंडस्ट्री बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे परफॉर्मेंस देती है IRCTC के लिए। थोड़ा सा नाराज़ लोग इसीलिए भी शेयर होल्डर्स IRCTC के कि कैटरिंग बिजनेस स्टार्ट नहीं हो रहा है, एंड नाराज़गी इसीलिए क्योंकि अगर आप देखोगे मिड डे मील स्टार्ट हो चुके हैं, एयरलाइंस में अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे भी हम लोगों को जो सर्विसेज रहती है कुक फूड की वो भी स्टार्ट हो चुकी है। सो IRCTC पीछे क्यों? तो ये बात मतलब बड़े-बड़े जो शेयर होल्डर्स है ये एक सवाल यहाँ पे मैनेजमेंट को यहाँ पे पूछ रहे हैं। सो डेफिनेटली उन्होंने कहा है कि बातचीत तो यहाँ पे चल रही है एंड आप देख सकते हैं we have already requested our parent minister ministry to work on that. So अभी तक कोई प्रॉपर मतलब कॉन्क्रीट सवाल का जवाब तो सामने नहीं आया। बीच में मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि यहाँ पे उन्होंने बताया था कि इससे रिलेटेड बातचीत स्टार्ट हो चुकी है, तो आज नहीं तो कल तो ज़रूर यहाँ पे ये चीज़ें स्टार्ट होती हुई देखने को मिल सकती हैं। एंड खास करके ये भी प्रस्ताव गया था कि टूरिस्ट की अगर हम लोग बात करें, टूरिज्म का बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है, सो इसमें अगर ये कुक फूड अगर स्टार्ट कर देंगे तो मतलब डबल बेनिफिट वो यहाँ पे कमा सकते हैं। बट अभी तक तो ऐसा कोई भी मतलब रिज्यूम होने वाला जो फैसला है वो तो सामने अभी तक यहाँ पे नहीं आया है। जिस वक्त ये ख-, फैसला सॉलिड मतलब सामने आएगा, एक बहुत ही सॉलिड जंप भी हम लोग को IRCTC के शेयर में देखने को मिल सकते हैं। बट अभी तक ऐसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। Then दोस्तों सबसे तीखा सवाल यहाँ पे पूछा गया एंड आप सभी लोगों को पता है वो है CONVENIENCE FEE की अगर हम लोग बात करें तो जो इशू यहाँ पे हुआ था, रेल मिनिस्ट्री ने 50-50% बातें की थी, स्टॉक लगभग 28% गिरा था, then वो डिसीजन वापस यहाँ पे विड्रॉ हुआ था। सो यहाँ पे ये भी आप लोगों को पता है कि ये भी चीज़ें आ रही थी कि CONVENIENCE FEE 50-50 है ना, तो IRCTC एक काम कर ले, अपना CONVENIENCE FEE बढ़ा दे, राइट, डबल कर दे, तो अल्टीमेटली जो कैलकुलेशन है उतना ही रहेगा। सो ये भी पूछा गया क्या IRCTC के पास क्या ये पावर है, क्या वो इस तरीके की ये चीज़ें कर सकती है भी या नहीं। उसी के साथ साथ ये भी पूछा गया कि ये जो फिलहाल विड्रॉ हुआ है, राइट, क्या ये जो इंटरफेरेंस हम लोगों को सरकार की ओर से देखने को मिला है तो क्या ये फ्यूचर में भी हो सकता है या नहीं, ये भी उन्होंने यहाँ पे फिलहाल पूछा है। आप देख सकते हैं the minority share holders of the IRCTC want to know. Obviously retail investor को ही सबसे ज़्यादा इसका झटका यहाँ पे यूजुअली लगता है। तो सबसे पहले जो एक्टिविटी क्या क्या यहाँ पे हुई थी लेटर से रिलेटेड, वो सारी बातें उन्होंने यहाँ पे क्लियर कर दिए कि कैसे चार्जेस लगाए थे एंड उसके बाद कैसे वो विड्रॉ भी कर दिए, जो कि हर किसी को यहाँ पे पता है। Then secondly अगर हम लोग बात करें तो यस, ये जो सवाल पूछा गया था क्या IRCTC CONVENIENCE FEE जो बता रहे थे ना कि बढ़ाकर अपना ये जो मतलब जो डैमेज है वो रिकवर कर सकते, तो क्या उनके पास वो पावर है? तो यस, IRCTC ने बताया कि उनके पास एक कंप्लीट पावर है कि CONVENIENCE FEE चाहे तो वो डिसाइड कर सकते हैं जैसे उनको लगता है वैसे। आप देख सकते हैं yes, IRCTC has a complete autonomy, वो चाहे तो वो ये चीज़ कर सकती है। Then अगर हम लोग यहाँ पर ऑब्वियसली उन्होंने ये भी सवाल पूछा कि क्या वो करेंगे क्या, उसका भी सवाल का जवाब उन्होंने दिया है, बट स्टेप बाय स्टेप हम लोग आगे बढ़ेंगे। सो चलिए एक काम कर लेते हैं, इसी को यहाँ पे कवर कर लेते हैं तो फिर ठीक रहेगा, एक सीक्वेंस रहेगा। तो आप देख सकते हैं IRCTC that decide on the CONVENIENCE FEE charges की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जो उसका बोर्ड है वो यहाँ पे ये चीज़ें यहाँ पे कर सकता है। एंड उनको यही सवाल पूछा गया कि क्या आप मतलब ये बढ़ाओगे करके, ऑब्वियसली ये सवाल जो आप लोग इंतजार करते क्या फ्यूचर में सरकार की ओर से ऐसा फैसला वापस हो सकता है 50-50 का? तो ऑब्वियसली ये जो सवाल था उसका जवाब मैं भी दे सकता हूँ। तो IRCTC के चेयरमैन इस सवाल का जवाब तो दे नहीं सकते, वो रेलवे मिनिस्ट्री इस सवाल का जवाब प्रॉपरली देंगे। वो चाहे तो कल भी बोल सकते हैं कि 50-50 वापस कर दो, वो चाहे तो 70-30 भी बोल दे, राइट, क्योंकि उन्हीं के पास वो पूरी पावर है, 67% शेयर उन्हीं के पास है। सो उस सवाल का तो जवाब फिलहाल तो रेलवे मिनिस्ट्री दे सकता है कि क्या वो वापस ऐसा करेंगे, राइट। IRCTC को तो वो ऑर्डर्स फॉलो करने पड़ने ही वाले हैं, बट क्या IRCTC क्या वो अपना पावर का इस्तेमाल करके CONVENIENCE FEE या फिर जो चार्जेस है वो क्या बढ़ा सकते हैं? तो इस सवाल का जवाब उन्होंने दिया है, तो आप देख सकते हो फिलहाल के परफॉर्मेंस के हिसाब से आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है जो कॉस्ट रहता है, एक्सपेंडिचर रहता है, वो सारी चीज़ें कैलकुलेट करने के बाद IRCTC sufficient amount of revenue generate कर पा रही है एंड उसके बाद जो होने वाला प्रॉफिट है वो भी सफिशिएंट है। सो अगर देखा गया तो IRCTC फिलहाल ऐसा कोई भी चीज़ करने के विचार में नहीं है। आप देख सकते हैं IRCTC does not find any need to increase CONVENIENCE FEE अभी के फिलहाल के हिसाब से, क्योंकि जितना कुछ है सब कुछ हो रहा है, कॉस्ट भी हो रहा है, एक्सपेंस भी बराबर हो रहा है, रेवेन्यू भी प्रॉपरली कंट्रीब्यूट हो रहा है एंड प्रॉफिट भी हो रहा है। तो अननेसेसरली बढ़ाने का कोई ज़रूरत नहीं, ये फिलहाल उन्होंने यहाँ पे बताया है। पर अगर देखा गया तो यहाँ पे अगर कैलकुलेशन मिसमैच होने लगा, राइट, यहाँ पे कुछ इश्यूज होने लगे, तो आप लोग देख सकते हैं IRCTC management is free to take a call. मतलब ऑब्वियसली वो CONVENIENCE FEE बढ़ा भी सकते हैं, उनके पास पावर है, फिलहाल वो नहीं कर रहे, ये उन्होंने कहा है। आप देख सकते हो उनके पास पूरा ये मतलब ऑटोनॉमी है, जब भी चाहे वो ऐसी चीज़ें यहाँ पे कर सकते हैं। सो वो तो वक्त ही बताएगा कि क्या क्या चीज़ें होंगी अकॉर्डिंग, मतलब उस वे से उनको वो डिसीजन यहाँ पे फिलहाल लेना पड़ेगा। Then दोस्तों नेक्स्ट सवाल, अगर हम लोग रिजल्ट ऑलरेडी पढ़े तो अन-, कोई बड़ा सवाल नहीं है कि यहाँ पे टिकट बुकिंग का बिजनेस कैसे चल रहा है, तो वो फिगर्स ही यहाँ पे बताया कि पहले जुलाई की अगर हम लोग बात करें तो लगभग 3.43 करोड़ की टिकट बुकिंग हुई थी। Then अगर हम लोग अगस्त की बात करें 3.43 से 3.82 करोड़ हो गई, सितंबर में 3.95 करोड़ हो गई, मतलब लगातार हम लोग को जंप ही देखने को मिल रहा है। अक्टूबर फेस्टिवल पीरियड रहता है, इसीलिए बहुत ही अच्छा खासा रिस्पॉन्स है। नवंबर में भी अच्छा खासा रिस्पॉन्स यहाँ पे रहेगा। तो यहाँ पे एक नॉर्मल सा सवाल था जो कि रिजल्ट नहीं ऑलरेडी सारी चीज़ें क्लियर कर दी है। Then दोस्तों एक और एक सवाल यहाँ पे पूछा गया, आप सभी लोगों ने देखा होगा IRCTC का बिजनेस अच्छा खासा डाइवर्सिफाइंग है, बट हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में वो कुछ ज़्यादा ही अभी फिलहाल देखने को हम लोग को मतलब एक्सपांशन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देखा गया तो आप सभी लोगों को पता है जो मोनोपोली फिलहाल जो एंजॉय कर रहे हैं वो टिकटिंग रेलवे से रिलेटेड बिजनेस है, बट ये जो हॉस्पिटैलिटी बिजनेस है वहाँ पे अगर उनको एक्सपांड करना है तो बहुत ही ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगेगी, बहुत ही ज़्यादा पैसा यहाँ पे लगेगा एंड वो ऐसा बिजनेस है कि जहाँ पे उनकी मोनोपोली भी नहीं है, बट स्टिल वो यहाँ पे क्यों ज़्यादा एफर्ट्स लगा रहे हैं। सो इसका इस सवाल का भी जवाब बहुत ही नॉर्मल है, आप सभी लोगों को पता है कि IRCTC की अगर हम लोग बात करें as a whole full package यहाँ पे वर्क कर रहे हैं। टूरिज्म की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो रेलवे के साथ साथ अगर यहाँ पे स्टे होटल के लिए भी अगर वो यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं तो अल्टीमेटली IRCTC को ही इसका फ्यूचर में फ़ायदा यहाँ पे होने वाला है। तो इसीलिए फिलहाल ये इस पाथ पे ऊपर काम यहाँ पे कर रहे हैं। नो डाउट अभी फिलहाल अगर हम लोग देखे जाए तो यहाँ पे इतना खास उनको रिस्पांस देखने को नहीं मिल रहा है या फिर इतना प्रॉफिट नहीं हो रहा है क्योंकि हॉस्पिटैलिटी ही बिजनेस डाउन है, बट आगे भविष्य में इस चीज़ का फायदा उनको हो सकता है, इसीलिए ये स्टेप IRCTC ने यहाँ पे लिया हुआ है।
देन दोस्तों आखिरी सवाल यहाँ पे पूछा गया है एंड वो आखिरी सवाल यहाँ पे अगर हम लोग बात करें IRCTC के फिलहाल के जो कैश फ्लो की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, एंड वो लगातार हम लोग को बढ़ते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड अगर हम लोग बात करें जो कॉस्ट लगती है टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन की, वो इतनी भी ज़्यादा नहीं है compare to the other businesses की। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें एक टेक्नोलॉजी वाला प्लेटफॉर्म ही है। सो क्या IRCTC यहाँ पे विचार करेगा कि डिविडेंड क्या वो आगे डिविडेंड की उनकी जो पॉलिसी है वो क्या बढ़ाएंगे वो यहाँ पे, तो इससे रिलेटेड मतलब क्या वो इतना कैश का वो क्या करेंगे यहाँ पे, उसी के साथ साथ क्या वो और भी ग्रोथ के लिए कोई नए प्लानिंग्स यहाँ पे लेके आएंगे। सो ये आखिरी सवाल उनको यहाँ पे पूछा गया है। सो दोस्तों इस सवाल का जवाब देते वक्त आप लोग यहाँ पे देख सकते हो उन्होंने कहा है कि IRCTC के जो फिलहाल के जो बिजनेस है हॉस्पिटैलिटी सेक्टर की अगर हम लोग बात करें, कैटरिंग बिजनेस की बात करें, तो आप सभी लोगों को पता है वो ज़्यादा दिक्कतों में ही है। सिर्फ अभी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें प्रॉफिट रेंज वाला बिजनेस कौन सा है, तो इंटरनेट टिकटिंग वाला है and pack drinking water rail Neer की बात करें, सिर्फ यही दो बिजनेस फिलहाल प्रॉफिट रेंज में है। सो फिलहाल अगर हम लोग देखा गया तो एज सच कोई ज़रूरत नहीं है, ये भी उन्होंने यहाँ पे फिलहाल बताया है। एंड फिलहाल उनका जो फोकस है कुक फूड सर्विसेज वाला उसको भी ओपन करने की वो यहाँ पे बात करें। उसके बाद सब कुछ अगर यहाँ पे नॉर्मलाइज हो जाता है एंड अगर उनको यहाँ पे लगता है फ्यूचर में कि कैश अगर बहुत ही ज़्यादा है एंड इससे रिलेटेड डिविडेंड बढ़ाकर यहाँ पे देना चाहिए, तो आप सभी लोगों को पता है दीपम के जो गाइडलाइंस है उनके साथ वो बातचीत करेंगे एंड गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली वो यहाँ पे इन्वेस्टर को इन्फॉर्म भी यहाँ पे कर देंगे। इन्फॉर्म मतलब वो चाहे तो डिविडेंड यहाँ पे भी दे सकते हैं। ऑब्वियसली वो अभी से ये चीज़ें बोल नहीं सकते क्योंकि सिचुएशन के हिसाब से ये सारी चीज़ें खेलनी पड़ती है। आप देख सकते हैं व्हाट्स द सिचुएशन, सिचुएशन देख के वो बोल सकते, मतलब आगे क्या रहेगा वो अभी से तो नहीं बता सकते, राइट। कोविड के थर्ड वेव का भी खतरा है, ऐसा नहीं होना चाहिए अभी सब कुछ लुटा दिया एंड बाद में कुछ इश्यूज हो गए तो आपके पास मतलब कोई बैकअप ही नहीं था। सो सिचुएशन के हिसाब से ये सारी चीज़ें की जाएगी। सो जितना भी ये इंटरव्यू था दोस्तों बहुत बड़ा था, ऑब्वियसली मैंने शॉर्ट फॉर्म करके आप लोगों को दस पंद्रह मिनट में ये सारा क्रक्स यहाँ पे निकाल के दिया हुआ है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों इससे आप लोगों को कोई भी मदद मिली होगी, तो चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।